जो लोग भी प्राइवेटाइजेशन को देश का बिकना बताते हैं, उन्हें आज इस सवाल का जवाब देना काफ़ी ज़रूरी है। एयर इंडिया ने 2010 से 21 के बीच एक लाख संतावन हज़ार तीन सौ उनतालीस करोड़ रुपए का नुकसान किया है। और ये अमाउंट आया कैसे है? तो ये अमाउंट आया है जो टोटल लॉस था एयर इंडिया का, उसमें से जो एयर इंडिया का टोटल एसेट की वैल्यू थी उसको माइनस करने के बाद, तो ये एक बहुत बड़ा अमाउंट हुआ और इतने बड़े अमाउंट की वेस्टेज हुई है एक कंपनी के द्वारा, मात्र एयर इंडिया के द्वारा। ऐसी ही काफ़ी सारी बीमारू कंपनीज अभी भी देश में हैं और उनका भी रिफॉर्म होना काफ़ी ज़रूरी है। अगर ये पैसा सही से इस्तेमाल होता देश की अर्थव्यवस्था में तो आज हमारी देश की इकोनॉमी कुछ अलग ही ऊंचाई तक जा सकती थी। और यहाँ पर जो भी बीमारू कंपनीज हैं उनका जल्द से जल्द प्राइवेटाइजेशन होना काफ़ी ज़रूरी है। कम से कम प्राइवेट होने के बाद ये कंपनी प्रॉफिटेबल होंगी और कॉरपोरेट टैक्स पे करेंगी। एटलीस्ट टैक्स पेयर्स पर तो ये बर्डन नहीं बनेंगी आफ्टर प्राइवेटाइजेशन। जो दूसरों की कमाई को टैक्स के रूप में कलेक्ट करते हैं वो इंडस्ट्रीज या बिजनेस चलाकर पैसा नहीं कमा सकते, उनके ये बस की बात नहीं है। और आज हर इंडियन को ये बात समझ जाना चाहिए।